Hello friends, welcome to Studybuzz. जब हम कैट या MBA की preparation करना स्टार्ट करते हैं, हमारा ड्रीम होता है 99 परसेंटाइल अचीव करना, 98 परसेंटाइल अचीव करना, टॉप आईआईएम्स में जाना, टॉप 20 30 कॉलेज में जाना। लेकिन हर एक स्टूडेंट टॉप कॉलेज में नहीं जा पाता। और मैं आप लोगों के कमेंट जब रीड करता हूं तो काफी सारे ऐसे कमेंट होते हैं जहां पे आपने दो एवरेज कॉलेजेस, तीन एवरेज कॉलेजेस का नाम लिखा होता है ना, आपने बोला होता है कि सर अब क्या करें, इसमें ज्वाइन करना चाहिए या ड्रॉप करना चाहिए, एंड अगर ज्वाइन करें तो कौन सा बेस्ट है कौन सा खराब है। तो इस वीडियो में मेरा जो फोकस है वो एक ही पॉइंट के ऊपर है कि अगर आपको एक एवरेज कॉलेज मिला है तो आपको क्या करना चाहिए। इस मोटो को याद रखो कि अगर आप एक एवरेज कॉलेज ज्वाइन कर रहे हो तो उस एवरेज कॉलेज में भी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो टॉप 10-20% के बच्चे होंगे जो बहुत अच्छी प्लेसमेंट वहां से लेके जाएंगे। अगर आप मान लो एक नॉर्मल कॉलेज देखते हो जिसका एवरेज पैकेज 8 लाख है, तो आपको ये पता चलेगा वहां की जो बेस्ट प्लेसमेंट है वो हो सकता है 15-16 लाख की हो, एंड जो एक एकदम ही नीचे की प्लेसमेंट है वो शायद 5-6 लाख की है। तो अब आपको अपने आप को उस लेवल पे लेके जाना है जहां 15-16 का पैकेज लो, सो that आप बेटर तरीके से स्टार्ट करो। तो अपने कॉलेज में आपको बेस्ट बनना है, टॉप 10-20% में बनना है। और जब मैं टॉप 10-20% बोल रहा हूं तो मेरा मतलब ये नहीं है कि नंबर की टर्म में एकेडमिक टॉपर नहीं, क्योंकि जब कंपनीज Interview के लिए आती है ना, वो आपके एकेडमिक्स के साथ आपकी पर्सनैलिटी, आपके पास क्या नॉलेज है, कौन-कौन से स्किल्स हैं, आपकी कम्युनिकेशन कितनी अच्छी है, आप कॉर्पोरेट में एक टीम में काम कर सकते हो कि नहीं कर सकते, फ्यूचर में आप टीम को लीड कर सकते हो कि नहीं कर सकते, ये सारी क्वालिटीज आपको आनी चाहिए। तो आपको अपनी सॉफ्ट स्किल्स पे भी काम करना है, आपको अपनी टेक्निकल स्किल्स पे भी काम करना है। तो अगर मान लो आपने डिसाइड कर लिया कि सर मैं इस साल कॉलेज में जा रहा हूं, नो मैटर कि मुझे कॉलेज कौन सा मिला है, एक एवरेज कॉलेज है, मैंने ज्वाइन कर लिया। ज्वाइन करने के बाद जो आपके पास अभी टाइम है, जो 2 मंथ्स 3 मंथ्स का टाइम है जब आपका कॉलेज स्टार्ट नहीं हो रहा, अपने ऊपर काम करना स्टार्ट करो। अगर आप चाहते हो ना कि आपकी MBA के बाद आपके करियर बहुत अच्छे से स्टार्ट हो, तो इस बात को ध्यान रखो, MBA is nothing but what you make out of it. तो make the most out of it, maximum to maximum आपको रिटर्न वहां से निकालना है। उसके लिए आपको क्या-क्या चीजें करनी है समझो। सबसे पहले अपने Resume पे काम करना स्टार्ट करो। मैंने देखा है बच्चे MBA ज्वाइन कर लेते हैं, हमारे पास जब लोग इंटरव्यूज देने आते हैं हमें अपना Resume भेजते हैं और मैं उनसे क्वेश्चन पूछता हूं, मुझे बताना Resume और सीवी में क्या डिफरेंस होता है, उन्हें ये तक नहीं पता। लोगों को लगता है Resume सीवी एक ही होता है, बायोडाटा एक ही होता है, लेकिन सारी की सारी चीजें अलग हैं। काफी सारे मैंने ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं जो एवरेज कॉलेज से निकले हैं, लेकिन आज की डेट में वो टॉप कंपनीज में काफी अच्छे पैकेज पे काम कर रहे हैं। तो उसके लिए उन्होंने किया क्या, उन्होंने अपना Resume बिल्ड किया। अब Resume बिल्ड करने के लिए आपको मैं एक free course दे रहा हूँ Resume and Interview training का। भाई आपसे रिक्वेस्ट है इस कोर्स को पूरा का पूरा देख लो, एब्सोल्युटली फ्री है, ठीक है। नीचे मैंने लिंक दे रखा है, मेरा आपका पता है दूसरा प्लेटफॉर्म है SkillBUZZ डॉट इन, उस पर मैंने free course दिया हुआ है। इसमें ई बुक्स है, Resume कैसे बनाते हैं, जीडीज कैसे करते हैं एंड जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें स्पोकन इंग्लिश के ऊपर ई बुक्स है, वीडियो लेक्चर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। भाई आपको किस तरह से Interview को क्रैक करना होता है, अपने Resume कैसे बिल्ड किया जाता है, सैंपल Resume इसमें बना के दिखाया गया है, तो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो नीचे लिंक है, जाके भाई इस कोर्स में लॉग इन कर लो। अभी आपके पास टाइम है, पूरा का पूरा इस कोर्स को पढ़ लो, सीख लो, कुछ आपकी वैल्यू एडिशन हो जाएगी। नंबर टू जो आपको काम करना है वो है स्टार्ट रीडिंग मिंट न्यूज़पेपर। आपने लाइफ में कभी न्यूज़पेपर पढ़ा हो चाहे नहीं पढ़ा, अगर आप ये चाहते हो कि आप यार एक टॉप परफॉर्मर निकल के आओ तो कोई वे आउट नहीं है न्यूज़पेपर रीडिंग का, वो आपको करना ही पड़ेगा, कोई शॉर्टकट नहीं है। काफी सारे लोग कहते हैं सर ऐप्स डाउनलोड कर लेते हैं, उन ऐप से हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ पढ़ लेंगे, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ने का तरीका होता है एंड न्यूज़पेपर पढ़ने का रीजन होता है कि वहां पे आपको बेटर एक्सपोजर मिल पाता है। एक्सपोजर इन टर्म्स ऑफ बड़े-बड़े ऑथर्स के आप आर्टिकल्स पढ़ते हो, जो एडिटोरियल्स आते हैं, तो आपको लर्निंग बहुत बेटर तरीके से मिलती है। अब मैं आपको मिंट न्यूज़पेपर ही क्यों बोल रहा हूं, अगर आप ऑल ओवर इंडिया देखोगे जितने भी टॉप MBA colleges हैं वो मिंट न्यूज़पेपर रिकमेंड करते हैं और वो रिकमेंड नहीं करते ज्यादा हिंदू इंडियन एक्सप्रेस का रीजन ये है, जो मिंट है वो more of a business newspaper है और आप MBA कर रहे हो मास्टर्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आपको जितने भी स्टार्टअप्स हैं, कंपनीज हैं, जो डील्स हैं, मर्जर्स हैं, उनके ऊपर क्या एनालिसिस है, इकोनॉमी के बारे में, तो हर एक चीज के बारे में आपको अवेयरनेस रहती है। तो कल को जब आपका Interview होगा, किसी कंपनी के लिए अप्लाई करोगे, तो आप बहुत बेटर स्पेस में होगे जहां पे आप हर एक टॉपिक पे बात कर पाओगे एंड आपकी नॉलेज बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो ऐप्स वगैरह से ठीक है आप अपनी करंट अफेयर रिवाइज कर सकते हो, लेकिन न्यूज़पेपर रीडिंग का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं होता है। यहाँ पे आपको बहुत इन डेप्थ एनालिसिस मिलते हैं, ओपिनियंस मिलते हैं, लोगों का पर्सपेक्टिव मिलता है, जिससे आपका खुद का एक थॉट प्रोसेस डेवलप होता है जो आपके इंटरव्यूज में बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो अगर मैं आपसे पूछूं टेस्ला का कॉम्पिटिटर कौन है, तो आप में से काफी सारे लोग बोलेंगे टेस्ला का कॉम्पिटिटर है फॉक्सवैगन या फिर टेस्ला का कॉम्पिटिटर है ओला, टाटा मोटर्स। लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर रीडिंग करते हो तो आपको समझ में आता है कि टेस्ला का जो एक्चुअल कॉम्पिटिटर है वो इन कार मेकर्स के अलावा एप्पल भी एक बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर है। क्यों है? क्योंकि भाई सप्लाई चेन मैनेजमेंट का रोल आ जाता है। तो यहाँ पे आप ऐसी चीजें पढ़ते हो जो आप कोर अपने MBA से रिलेट कर पाते हो एंड आपको एक डिफरेंट विजन मिलता है, जिससे आप फ्यूचर में किसी कंपनी के लिए अप्लाई करते हो तो आप एक एसेट बन जाते हो एंड आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड होती है। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, नेटवर्किंग करो। जिस भी एवरेज कॉलेज में आप जा रहे हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता कि अब आपने जो कॉलेज ले लिया है वो आपका कॉलेज हो गया है, उस कॉलेज का आपको मैक्सिमम बेनिफिट लेना है। हर कॉलेज में से कुछ ना कुछ एलुमनाइज ऐसे जरूर होते हैं जिन्होंने बहुत अच्छे लेवल पे कुछ किया होता है, जो कंपनीज में टॉप लेवल पे होते हैं। तो आपको क्या करना है, नेटवर्किंग करनी है। एक बात हमेशा ध्यान रखना, your network is your net worth, ठीक है। तो जितना अच्छा नेटवर्क बनाओगे उतना अच्छा है।
लिंक्डइन पे अपना प्रोफाइल बना लो एंड बना रखा है तो उसे प्रॉपरली अपडेट कर लो, ठीक है। और लिंक्डइन पे जो भी अपने कॉलेज के एलुमनाइज हैं उनसे कनेक्ट करो, उनसे बोलो कि मैं आपका कॉलेज ज्वाइन कर रहा हूँ, आप काफी अच्छा काम कर रहे हैं, उनको मैसेज भेजो that it is always good to know about people like you who have achieved great height in their corporate career. तो उससे क्या आपका कनेक्शन बन रहा है। तो कल को अगर आपको जॉब के लिए जाना है, इंटर्नशिप के लिए जाना है, तो डायरेक्ट अगर आप मैसेज करोगे ना जॉब लगवा दो, तो सामने वाले भी सोचता है यार पहला मैसेज आया सीधा जॉब का आया है, कोई पॉइंट नहीं बनता। तो अगर आप नेटवर्किंग कर लोगे थोड़ी बहुत तो एक अच्छा आपके साथ रेपो बन जाता है एंड फ्यूचर में काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। और अगर उस कंपनी में जॉब्स नहीं है तो उनके नोन्स होंगे जो काफी सारी कंपनीज में होंगे जो आपको रेफर कर सकते हैं। तो नेटवर्किंग बहुत बड़ा पावरफुल टूल है, इसको जरूर आपको सीरियसली लेना है। इसके बाद अगर मैं बात करूं पार्टिसिपेट इन केस स्टडीज, ऐसा नहीं है कॉलेज में आ गए बस जो कॉलेज के टीचर के असाइनमेंट है उसे सॉल्व कर लिया। अब आप बच्चे नहीं रहे हो, अब आप MBA कर रहे हो जहां पे आप 18 से 20 लाख का इन्वेस्टमेंट करने वाले हो और उससे भी ज्यादा अपने 2 इयर्स इन्वेस्ट करने वाले हो। तो 2 साल में आपकी पर्सनैलिटी ऐसी होनी चाहिए जो पहले कभी नहीं थी, आपका वर्जन 2.0 बाहर निकल के आना चाहिए। इसके लिए जितना ज्यादा एक्सपोजर मिलेगा उतना बेटर होगा। तो दो वेबसाइट्स आपको बता रहा हूं, dare to compete dot com, Knowafest dot com. In websites पे क्या होता है, जितने भी बड़े-बड़े कॉलेजेस हैं जैसे आईएम्स हो गए, जितने भी आपके एफएमएस हो गए, ये अपने जो भी इवेंट्स होते हैं उनको यहाँ पोस्ट करते रहते हैं जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो आपको अपने इवेंट्स में जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है, जिस फील्ड में आप आगे जाना चाहते हैं, उससे रिलेटेड इवेंट्स में आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए। उससे एक तो आपकी नॉलेज बिल्डिंग होगी और कहीं पे आप जीतोगे तो उससे आपका Resume बिल्ड होगा, उसे Resume में ऐड करोगे, कंपनीज आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स देंगी, ठीक है। इसके साथ ही जो बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेट होती है, कंपनीज होती हैं, जैसे एक्सेंचर, आईटीसी, ईवाई, ये लोग अपने कॉम्पिटिशन्स कराते हैं, वो भी इस वेबसाइट पे पोस्ट होते हैं। तो इन वेबसाइट से जब ये कॉम्पिटिशन पोस्ट होते हैं, वो केस स्टडीज कॉम्पिटिशन होते हैं या फिर वो अलग-अलग टॉपिक्स पे कॉम्पिटिशन होते हैं। तो जब आप उन कॉम्पिटिशन को जीतते हो और कल को किसी कंपनी में अप्लाई करते हो तो आप बता सकते हो मैंने इस कंपनी का ये कंपटीशन जीता था जिसमें 10,000 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। तो क्या पता चलता है आपको, पता चलता है कि भाई आप एक बेटर एसेट हो, आप एक अच्छे प्रॉब्लम सॉल्वर हो, तो कंपनीज आपको हायर कर लेते हैं। तो इन केस स्टडीज में पार्टिसिपेट करना है और इसी से आपको एक नॉलेज बिल्डिंग होगी। तो ये सब चीजें छोड़ दी नहीं है जो भी मैं चीजें आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अभी जाके आप रजिस्टर कर लो, वेबसाइट्स को स्कैन करते रहो, जो जो इवेंट्स आते रहो उसमें पार्टिसिपेट करते रहो। आपका MBA स्टार्ट हुआ कि नहीं हुआ, अभी से अपनी प्रोफाइल पे काम करना शुरू कर दो। इसके बाद टाइम मैनेजमेंट, देखो 2 साल है कैसे चले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। काफी सारे लोग मैंने देखा है वो पूरे दिन रोते रहते हैं, क्रिप करते रहते हैं, MBA में तो टाइम ही नहीं मिलता, 4 बजे सोते हैं, 3 बजे सोते हैं, हम तो सुबह 5 बजे तक जागते रहते हैं, सुबह 7 बजे लेक्चर होते हैं। ये सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ होता है जो अपने टाइम को मैनेज करना नहीं जानते। मेरे नोन्स ऐसे भी हैं जो आईएम्स जैसे टॉप कॉलेजेस में हैं, जो एफएमएस जैसे टॉप कॉलेजेस में, एक्सेलराई जैसे टॉप कॉलेजेस में, एंड they sleep at 10 और 11 पीएम डेली, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनका टाइम मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग है। तो जो लोग ये बात करते हैं ना कि पूरे दिन में हमें तो 2 घंटे सोने का टाइम मिल रहा है, वो या तो अपना टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं या हवा में बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप सिंसियर स्टूडेंट हो और आप चाहते हो मुझे अपना करियर बनाना है अच्छा, तो आपको अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है। हेल्थ के लिए आपको प्रॉपर स्लीप भी चाहिए, प्रॉपर एक्सरसाइज भी चाहिए, और ये सब चीजें अचीव हो पाएंगी जब आप टाइम मैनेज कर पाओगे अपना सही तरीके से। तो अपनी लाइफ को ना 4 इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स में डिवाइड कर लो। मेरी लाइफ में इंपॉर्टेंट और अर्जेंट क्या है, इंपॉर्टेंट और not urgent क्या है, नॉट इंपॉर्टेंट अर्जेंट क्या है, नॉट इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट क्या है। तो अगर मान लो आपके कॉलेज में असाइनमेंट्स है, प्रैक्टिकल्स है, एग्जाम्स है, वो सबसे पहले है, उसके ऊपर कुछ नहीं है। नंबर टू, आपके तीन महीने बाद एग्जाम से आपको कोई असाइनमेंट सबमिट करना है, ग्रुप एक्सरसाइज है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है लेकिन अभी अर्जेंट नहीं है, उसको आप सेकंड प्रायोरिटी रखो। थर्ड है नॉट इंपॉर्टेंट बट अर्जेंट, किसी का फोन आ गया रैंडम, कोई बात कर रहा है, कोई बेकार में आपका टाइम वेस्ट कर रहा है, किसी का कॉल आ गया उठाना तो पड़ेगा, तो उसको फटाफट खत्म करो, टू द पॉइंट बात करो। एंड क्वाड्रेंट फोर है जहां पे आप सबसे ज्यादा टाइम वेस्ट करते हो, चाहे वो व्हाट्सएप पे करते हो, फेसबुक पे करते हो, सोशल मीडिया साइट पे करते हो, नेटफ्लिक्स पे करते हो, अमेजॉन पे करते हो, ठीक है। टाइम वेस्ट करना is not a problem, but quadrant four आप तब करो जब आपका वन टू थ्री अचीव हो जाए। तो this should be more of a reward for other three quadrant. तो अगर आपने अपने टाइम पे मास्टर कर लिया, टाइम को कंट्रोल कर लिया, तो आप सारी चीजें कंट्रोल कर पाओगे। देन आपका बिल्ड बेसिक्स, आपका कॉलेज स्टार्ट होने वाला है, आपको पता है MBA में सब्जेक्ट्स क्या-क्या होते हैं, आपको ये भी पता है कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं जो सबको पढ़ने पड़ते हैं, चाहे वो मार्केटिंग हो चाहे इको हो। तो चाहे आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हो, इको बैकग्राउंड से हो, अपने बेसिक्स को अभी पढ़ना स्टार्ट कर दो ताकि कॉलेज में पढ़ाई को लेकर ज्यादा स्ट्रेस ना हो। ऑलरेडी आप थोड़ा सा आगे हो, आपको पता होना चाहिए पोर्टर फाइव फोर्सेस मॉडल क्या होता है, स्वॉट एनालिसिस क्या होता है, इसके साथ ही बीसीजी मैट्रिक्स क्या होता है, देन आपका मैकेंसी का फ्रेमवर्क क्या होता है, फाइनेंशियल मॉडलिंग क्या होता है, वैल्यूएशन किसे बोला जाता है। अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करके कॉलेज में एंटर करो सो that आप ऑलरेडी अहेड रहो बाकी पूरे क्लासमेट से, ठीक है। इसके साथ कुछ स्किल्स ऐसे हैं जो आपको आने ही चाहिए। आप कल को किसी भी कंपनी में जाना चाहते हो, कॉर्पोरेट में जाना चाहते हो, इंटर्नशिप में जाना चाहते हो, एक्सेल एक ऐसा पावरफुल टूल है जिसका यूज हमेशा लाइफ टाइम में पड़ेगा आपको। बहुत सारी टॉप कंपनीज में एक्सेल यूज होता है और आपको भी एक्सेल इन एंड आउट आना चाहिए सो that आप मिनिमम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाओ। एक्सेल सीखने के बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, आप कहीं भी सीख सकते हो, आप यूट्यूब पे फ्री में भी सीख सकते हो, काफी सारी वीडियोस भी होती हैं जिसके थ्रू आप सीख सकते हो। और अगर आप एक प्रॉपर स्ट्रक्चर से सीखना चाहते हो तो मेरा जो प्लेटफॉर्म है SkillBuzz डॉट इन, वहां पे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे आपको कोर्स मिलता है एंड वो भी बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल तरीके में। प्रैक्टिकल का क्या मतलब हो गया, आपको यहाँ पे थर्टी प्लस आवर्स के तो वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं जिसमें बेसिक, मॉडरेट, एडवांस, एक्सपर्ट चारों लेवल आपको एक्सेल के सिखाए गए हैं। इसके साथ ही आपको यहाँ पे पूरा का पूरा एक प्रोजेक्ट मिलता है, 15 आवर्स का प्रोजेक्ट मिलता है जिसमें आप एक्चुअल जैसे कॉर्पोरेट में प्रॉब्लम्स होती हैं, प्रॉब्लम्स बिजनेस प्रॉब्लम्स होते हैं, उनको आप सॉल्व करते हो। वो प्रोजेक्ट हमारे इंस्ट्रक्टर रिव्यू करते हैं, देन आपका एक टेस्ट होता है जिससे आप सर्टिफाई होते हो। तो एक तो आपने अपनी स्किल सीख ली, स्किल के साथ आपको सर्टिफिकेट मिल गया, आपने प्रोजेक्ट भी कर लिया जिससे आपने जो लर्निंग करी थी उसको प्रैक्टिकल तरीके से इंप्लीमेंट भी कर दिया। तो कोर्स का प्राइस बहुत ज्यादा अफोर्डेबल है, 1499। एंड इसके साथ ही क्योंकि आप स्टडी बस के फॉलोअर हो, आप अगर कोड यूज करोगे स्टडी बस, ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ मिल जाएगा 999 में, ठीक है। तो स्टडी बस कोड आपको यूज करना है, 999 में आपको कोर्स मिल जाएगा एंड पूरी वन ईयर की वैलिडिटी रहती है। और इंग्लिश में कोर्स है, हिंदी प्लस इंग्लिश, तो काफी अच्छे से आप सीख पाते हो। एक्सेल आपको आना ही चाहिए, इस स्किल को आप लीव नहीं कर सकते। सिमिलरली एक स्किल होती है पावर पॉइंट। आपको पता, आप किसी भी MBA के सीनियर से पूछ लो, वो आपको बता देगा कि पूरे साल भर उसने कम से कम 100 से ऊपर पीपीटीज बनाई होंगी, चाहे वो ग्रुप एक्सरसाइज के लिए हो या उसकी प्रेजेंटेशन के लिए हो या कॉलेज के लेक्चर्स के लिए हो। पीपीटी बिल्डिंग जो है एक एक्सरसाइज, ऐसी एक ऐसी स्किल है जिसकी फ्यूचर में भी जब आप कॉर्पोरेट में एंटर करोगे वहाँ पे नीड पड़ेगी। अगेन आप पीपीटी सीख सकते हो फ्री में भी, काफी सारे प्लेटफॉर्म एंड हमारे प्लेटफॉर्म पे भी स्किल बस का बिल्कुल प्रैक्टिकल कोर्स है पावर पॉइंट का, जिसको आप पूरा सीख सकते हो। एंड उसके बाद आप बहुत ही अमेजिंग प्रेजेंटेशन बना सकते हो, बिल्कुल बेसिक लेवल से लेके एडवांस लेवल के इन्फोग्राफिक्स तक आपको इस कोर्स में सिखाया गया है। इसमें भी आप कोड यूज कर सकते हो स्टडी बस, जिससे आपके भाई काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी, आपको अफोर्ड हो जाएगा, वो प्राइस जो है कम हो जाएगा 999 का, एंड पूरा का पूरा प्रैक्टिकल तरीके से आप सीख जाओगे। इसके बाद है do a short term course. मान लो आप फाइनेंस में आगे जाना चाहते हो, आप फाइनेंशियल मॉडलिंग कर सकते हो, ठीक है। आपको पता है मुझे मार्केटिंग में आगे जाना है, आपको भाई कोर्स करना चाहिए डिजिटल मार्केटिंग का, ताकि आपको मार्केटिंग का इन एंड आउट समझ में आ जाए, ऑनलाइन स्पेस में चीजें कैसे काम करती हैं। आपको एचआर में जाना है, आपको आना चाहिए बिजनेस कम्युनिकेशन, किस तरह से लोगों से बात करते हैं, नेगोशिएशंस करते हैं, इंटरव्यूज कैसे करते हैं। उसके बाद अगर मान लो फॉर एग्जांपल आपको जाना है डेटा एनालिटिक्स, बिजनेस एनालिटिक्स की फील्ड में, तो आपको मशीन लर्निंग का कोर्स करना चाहिए। तो आपको जिस फील्ड में अपनी MBA करनी है, जो आपको मास्टर्स करनी है, उसके रिलेटेड कोर्स जरूर करो। एंड ये आपके Resume को भी बिल्ड करेगा, आपका कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज होगा। एंड जब आप रिक्रूटमेंट के लिए जाओगे, आपको कंपनीज प्रेफरेंस देंगी कि हाँ भाई इस इंसान को नॉलेज पता है, हमारी कंपनी में आएगा तो एसेट बनेगा, हमें ट्रेनिंग के ऊपर टाइम नहीं वेस्ट करना। तो अगेन शॉर्ट टर्म कोर्सेज करने के बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, आप स्किल बस को भी एक्सप्लोर कर सकते हो। एंड आपको एक अच्छी बात बता देता हूं, वो ये है कि अगर आप किसी भी तीन कोर्सेज में एनरोल करते हो तो आपको एक अलग कोड यूज करना है, सुपर अपग्रेड, तो वहाँ पे आपको अमेजिंग डिस्काउंट मिल जाएँगे तीन कोर्सेज पे। तो आप कोर्सेज को एक्सप्लोर करो। इसके अलावा भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है, वहाँ पे देखो, जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे, जहाँ पे आपको समझ में आए, वहाँ से कोर्स को कर लो। एंड उसके बाद आप देखोगे आप हमेशा अपने क्लासमेट से आगे रहोगे, वो जो टॉप टेन ट्वेंटी परसेंट है उसमें आप हमेशा फॉल करोगे। And then build your resume again. मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, अपने Resume पे बहुत ज्यादा काम करो। जो भी आपको ऐसी चीजें मिलती हैं, चाहे वो कॉम्पिटिशन्स हो, कॉम्पिटिशन के थ्रू आप चीजों को सीखो, चाहे आप केस स्टडीज में पार्टिसिपेट करो, चाहे आप स्किल बिल्डिंग करो, चाहे आप लाइव प्रोजेक्ट्स करो, इसके साथ साथ इंटर्नशिप्स करो। जितना इंटर्नशिप्स करोगे, जितने लाइव प्रोजेक्ट्स करोगे, अपने पैशन को, अपने इंटरेस्ट को भी डिस्कवर कर पाओगे, Resume भी बेटर होता चला जाएगा। एंड आपको डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा कॉलेज के ऊपर क्योंकि यही कॉलेज मेरी नौकरी लगवाएगा। ऑफ कैंपस भी आपको ऑफर्स आने लगेंगे, ठीक है। इसके साथ ही भाई कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करा करो, जो भी होती है, बहुत सारी लिंक्डइन पे कॉन्फ्रेंसेज आती रहती है, उनको अटेंड करो, ये भी आप Resume में ऐड कर सकते हो। और इस तरह से अपने Resume पे काम करो। अगर आपको एक अच्छा करियर बनाना है, एक एवरेज कॉलेज से भी मास्टर करियर स्टार्ट करना है, MBA college में आने के बाद आपको ये लगना चाहिए कि हाँ यार यहाँ से मैं चीजें सीख रहा हूँ और दो साल में मैं अपना वर्जन 2.0 बन गया हूँ, तो समझ लेना आपने अपनी MBA बहुत सही तरीके से करी है। अदरवाइज बहुत सारे लोग हैं जो दो साल MBA कर भी लेते हैं, उसके बाद भी वो वहीं होते हैं जहाँ वो थे, ना कोई लर्निंग ना कोई एक्सपोजर, बस एक डिग्री है जिसके बाद उनको स्ट्रगल होता है आगे जब वो जॉब के लिए जाते हैं। तो अभी से सीरियस हो जाओ, MBA स्टार्ट हो गया है तो भी ये चीजें कर सकते हो, MBA स्टार्ट नहीं हुआ है तो आपके लिए गोल्डन टाइम है, इन चीजों को सीख के अपने करियर को बेटर तरीके से ग्रो करो। So all the best, thank you so much and take care.